नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका studyforcivilservices के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर द BUREAUCRACY। कल आरओ और एआरओ की परीक्षा संपन्न हुई और अब हमें क्या करना चाहिए, आगे आने वाली परीक्षाओं की तैयारी करती रहनी चाहिए। बिल्कुल भी ब्रेक लिए बगैर एक दो दिन का रेस्ट ले सकते हैं, लेकिन हमें तब तक प्रयास जारी रखना चाहिए जब तक कि हमें हमारा गोल अचीव ना हो जाए। आपको पता ही होगा कि जनरल स्टडीज़ में कई सारे सब्जेक्ट्स हैं, history, geography, polity, economics, environmental science, current affairs, science and technology और ना जाने क्या क्या। तो उसी में से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर सॉरी सब्जेक्ट है जिसका नाम है indianpolity, यानी कि संविधान। इसको आज डिस्कस करना शुरू करते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग सा है और स्टेट पीसीएस में यहाँ से काफ़ी ईजी क्वेश्चन आ जाते हैं। तो ये एक ऐसी टेरिटरी है संविधान वाली जहाँ पर आप थोड़ी सी मेहनत करके दस बारह सवाल जो भी एग्जाम में आते हैं स्टेट पीसीएस लेवल के, उसको आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं संविधान के संबंध में, उसका हिस्टोरिकल background, संविधान कैसे बनाया गया, उसमें कौन-कौन से फीचर्स थे, ये प्रेमबल या प्रस्तावना क्या चीज़ होती है, ये सारे कंपोनेंट जो आप पढ़ रहे हैं यहाँ पर जो लिखा हुआ है, ये सारे के सारे किससे संबंधित हैं, हमारे संविधान से। ओके, देखिए हिस्टोरिकल background है उसका, यानी कि इसकी अपनी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है, किस तरीके से संविधान बनना शुरू हुआ, किस तरीके से पूरा हुआ, कौन-कौन से उसमें लक्षण ऐड किए गए जो भारत के, भारत के, अ, कह सकते हैं कि जो डाइवर्स नेचर है उसको जस्टिफाई कर रहे थे। प्रस्तावना क्या चीज़ होती है, union territory, citizenship, fundamentalrights, dpsp, fundamentalduty, ये क्या बलाएँ हैं, इन सबको पढ़ना होगा। संविधान किस प्रकार से काम करता है, केंद्र और राज्य सरकारें क्या होती हैं, ज्यूडिशरी अर्थात न्यायपालिका क्या होती है, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और सबऑर्डिनेट कोर्ट्स क्या होते हैं, किस तरीके से काम करते हैं, लोकल गवर्नमेंट क्या होती है, यूनियन टेरिटरीज का गवर्नेंस का गवर्नमेंट कैसे काम करती है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ क्या होती हैं अर्थात संवैधानिक निकाय क्या होते हैं, अर्थात election commission, UPSC, public service commission, finance commission etcetera. अनुसूचित जाति, जनजाति, बैकवर्ड क्लास आयोग क्या होता है, national human right commission, state human right commission, chief information commission, central vigilance commission, CBI, Lokpal, ये सब चीज़ें क्या हैं। ये सारी रोज़मर्रा की चीज़ें हम अखबारों में पढ़ते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, ठीक। और इन्हीं सब चीज़ों को एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हमको समझना होगा, जाहिर सी बात है समझना चाहिए। तो संविधान क्या ऐसे ही समझ में आ जाएगा अगर आप लगे आर्टिकल से शुरुआत करने पढ़ने? जी नहीं, आर्टिकल अगर सिर्फ आर्टिकल पढ़ने बैठेंगे तो संविधान समझ में नहीं आने वाला। ठीक उसी तरीके से जैसे आप हिस्ट्री पढ़ने बैठे और लगे डेट याद करने तो समझ में नहीं आएगी बात। इसका मतलब ये हुआ कि हर सब्जेक्ट का अपना कॉन्सेप्ट होता है।
हर सब्जेक्ट की अपनी भूमिका होती है और हमें उस भूमिका को समझे बगैर आगे नहीं बढ़ना चाहिए, फिर वो चाहे हिस्ट्री हो, चाहे ज्योग्राफी हो, चाहे पॉलिटी ही क्यों ना हो। कुछ स्टूडेंट मेरे से पूछते हैं अक्सर कि सर पॉलिटी में Articles याद नहीं होते, हिस्ट्री में डेट्स याद नहीं होती। नहीं होंगी। क्यों नहीं होंगी? क्यों नहीं होंगी? क्योंकि आपके पढ़ने का जो शुरुआत करने का जो तरीका है वो गलत है। आपको इसके कॉन्सेप्ट को समझना होगा, तब जाके चीज़ें समझ में आएंगी। ठीक, तो क्या पॉलिटी के अपने कॉन्सेप्ट हैं? बिल्कुल हैं। क्या ह्यूमैनिटीज सब्जेक्ट्स के अपने कॉन्सेप्ट होते हैं, जैसे कि साइंस सब्जेक्ट में होते हैं, जैसे कि फिजिक्स में होते हैं, मैथमेटिक्स में होते हैं, केमिस्ट्री में होते हैं, बायोलॉजी में होते हैं। क्या पॉलिटी जैसे सब्जेक्ट के भी अपने कॉन्सेप्ट होते हैं? बिल्कुल होते हैं जी। बड़े ही बड़े ही बारीक कॉन्सेप्ट होते हैं इसके भी। इसको समझ लेना काफ़ी ज़रूरी है, तब आपको आर्टिकल स्वतः ही याद होने शुरू हो जाएंगे। अक्सर आपने सुना होगा कि भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। इस बड़े संविधान से तात्पर्य किस चीज़ का है? तो मुझे जाहिर सी बात है कि ये बताना पड़ेगा मेरे को आपको कि वो बड़ा या सबसे बिगेस्ट Constitution क्यों है। वो इसलिए है क्योंकि भारत के संविधान में तीन सौ पचानवे ओरिजिनल आर्टिकल हैं। ऐसे इतने सारे Articles दुनिया के किसी भी देश में नहीं है, इसलिए सबसे बड़ा रिटन डॉक्यूमेंट माना जाता है ये। अभी मैं कह रहा था, आपसे कह रहा था कि Articles की शुरुआत आर्टिकल पढ़ के नहीं होनी चाहिए, और मैंने आपको यहाँ पर आर्टिकल का जिक्र कर दिया। तो इसका मतलब क्या ये है कि Articles हमें नहीं पढ़ने होंगे? पढ़ने होंगे Articles. Articles पढ़ने ही पड़ेंगे, लेकिन सबसे पहले आप आर्टिकल नहीं पढ़ेंगे, पहले उसकी भूमिका को समझेंगे। तो वही भूमिका मैं आपको थोड़ी सी क्लियर करता हूँ। ये लेक्चर मैंने उन लोगों को ध्यान में रख के बनाया है जो शुरुआत कर रहे हैं या जिनको अभी पढ़ाई की शुरुआत करते हुए कुछ ही दिन हुए हैं, उनके लिए ये सबसे बेहतर एक लेक्चर साबित हो सकता है। तो आइए समझते हैं इसके background को। ठीक, हर चीज़ का अपना हिस्टोरिकल background होता है, संविधान का भी है। तो अगर हम पूछें कि संविधान का हिस्टोरिकल background कहाँ से शुरू होता है, तो ये शुरू होता है सत्रह सौ तिहत्तर से, रेगुलेटिंग एक्ट से, जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी शासन कर रही थी यहाँ पर। और कब तक चलता है? उन्नीस सौ सैंतालीस तक, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट तक चलेगा ये इसका background. लेकिन क्या ये ज़रूरी है कि संविधान पढ़ने के लिए हमें सत्रह सौ तिहत्तर उठाना पड़े? कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन हिस्ट्री पढ़ते समय उसे आप छोड़ नहीं सकते। तो ये जो इसका पार्ट है, ये हिस्ट्री वाला पार्ट भी है और वही हिस्ट्री वाला पार्ट संविधान का हिस्टोरिकल background भी है। दोनों पर्पस सॉल्व हो जाएंगे आपके।
आज़ादी की लड़ाई आपको पढ़नी पड़ेगी Indian national movement modern India में। तो जब मॉडर्न इंडिया जब आप पढ़ रहे होंगे तो आपको इन सब चीज़ों से रूबरू भी होना पड़ेगा, जैसे कि नेहरू रिपोर्ट क्या थी, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस क्या थी, कि भारत के भाग्य का फैसला भारत में नहीं, भारत से बहुत दूर इंग्लैंड में हो रहा है। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का जिक्र पढ़ेंगे आप, तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का उल्लेख है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का नाम सुना होगा आपने। आपने अक्सर ये भी सुना होगा कि भारत के संविधान में सबसे ज़्यादा प्रभाव किस चीज़ का पड़ता है, तो उसका जवाब सीधा साधा है कि भारत सरकार अधिनियम 1935, अगस्त प्रस्ताव 1940, 1942 का क्रिप्स मिशन, 1945 का वेवल प्लान और 1946 का कैबिनेट मिशन प्लान क्या था। ये सब चीज़ें आप हिस्ट्री में पढ़ेंगे। हिस्ट्री में अगर आपने ये सारी चीज़ें पढ़ रखी हैं, आपको समझ में आती हैं, तो मैं मान मान सकता हूँ कि आपको इसको समझने में कोई विशेष दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो हम हिस्टोरिकल background को बहुत पीछे ना ले जाकर सीधे कहाँ ले जाते हैं, 1946 में कैबिनेट मिशन के पास। ठीक है, ये खाली एक इंट्रोडक्शन लेक्चर है, सिर्फ समझाने के लिए कि किस तरीके से संविधान को समझें। कैबिनेट मिशन ने जो भी प्रस्ताव रखे थे वो उस समय के भारतीय जो राजनीतिक दल थे उनमें आम सहमति बनी और संविधान सभा का गठन हुआ। संविधान सभा ने संविधान लिखना शुरू किया 9 दिसंबर 1946 से और यह प्रक्रिया दिसंबर उन्नीस सौ उनचास तक चलती रही, 26 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास तक। और 26 जनवरी के ऐतिहासिक डेट को ध्यान में रखकर हमने 26 जनवरी 1950 को संविधान पूरी तरीके से लागू कर दिया और भारत एक गणतंत्र स्थापित हुआ 26 जनवरी 1950, और वही हमारा क्या है, गणतंत्र दिवस है। ये बात आप जानते हैं। तो यही इसका छोटा सा हिस्टोरिकल background है। लेकिन कैबिनेट मिशन की संस्तुतियों के बाद जब संविधान सभा ने अपना काम करना शुरू किया होगा तो उसी को हम कहते हैं making of the constitution. Making of the constitution का तात्पर्य यह है कि हम संविधान में रखें क्या क्या जो भारत के डाइवर्स नेचर को जस्टिफाई या उसको सेटिस्फाई करे। जाहिर सी बात है कि हमें पढ़ना पड़ेगा, उसमें कई सारे फीचर शामिल किए गए होंगे जो भारत के कह सकते हैं कि डाइवर्सिटी को, जो विविधता है उसको जस्टिफाई करे। फीचर्स का मतलब यहाँ पर कई सारे कंपोनेंट्स हैं, जैसे कि fundamentalrights, फंडामेंटल ड्यूटी, हालांकि इसको बाद में जोड़ा गया था, dpsp अर्थात directive principle of state policy, citizenship कौन है, सबको डिफाइन किया गया है कि नागरिक कौन है, है ना। dpsp हो गया। ये सारी जो बातें लिखी हैं यहाँ पर, इस सब का सबका संबंध किस चीज़ से, संविधान से ही है। यूनियन टेरिटरी क्या होती है, भारत में कौन कौन से राज्य हैं, राज्य बनाने का अधिकार किसको है, क्या फिर भी कोई नया राज्य बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है। ये सारा सिस्टम लिख के छोड़ दिया गया है और उसी को फॉलो किया जा रहा है, आज तक फॉलो किया जा रहा है और आने वाले समय में हमेशा फॉलो किया जाएगा इसको। भारत संविधान के अनुसार चलता है, ठीक है। अगर आपसे कहें कि ये देश कौन चला रहा है, आपने पूछा होगा कि ये देश कौन चला सकता है, तो एक साधारण सा जवाब आएगा कि प्रधानमंत्री चलाते हैं। कोई और थोड़ा बहुत जानकारी लगता है कि नहीं, देश नेता नहीं, आईएएस ऑफिसर चलाते हैं, तो मैं आपको बताऊं ये जवाब सही नहीं है। देश खुद ब खुद चलता है, संविधान के द्वारा चलता है। आईएएस भी संविधान की परिधि में रहकर अपना काम करते हैं, प्रधानमंत्री को भी संविधान के दायरे में रहकर काम करना होता है। तो ये एक ऐसी, एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसमें लिखे गए नियम भारत में रहने वाले सभी निवासियों पर एक समान रूप से लागू हैं। ओके, ये बहुत बड़ी बात है इसमें। भारत राजतंत्र से प्रजातंत्र बना। भारत का जो background है, जो हिस्टोरिकल background है, वो क्या है कि सदियों तक भारत क्या रहा, एक राजतंत्र रहा है, यानी कि राजा का शासन रहा है। कोई लिखित उसमें कोई डॉक्यूमेंट थोड़ी था, राजा अपनी इच्छा अनुसार काम करता था। जनता की किस्मत अच्छी तब मानी जाती थी जब राजा क्या हो, वेलफेयर एक्टिविटी करता हो। जैसे कि अशोक को मान लेते हैं, अकबर को मान लेते हैं, जिनको अच्छे रूप में दिखाया गया है, है ना। और हम ऐसे कई सारे राजा हैं जिनको अच्छे हिंदू राजाओं की श्रेणी में रखा जाता है। देखिए हर्षवर्धन महान सम्राट थे, अंतिम हिंदू महान सम्राट। लेकिन थे तो सब राजा ही ना, कोई लिखित डॉक्यूमेंट या लिखित परिपाटी के अनुसार थोड़ी काम कर रहे थे, अपनी इच्छा अनुसार काम कर रहे थे, ठीक। लेकिन यहाँ पर अपनी इच्छा अनुसार काम नहीं किया जाता, यहाँ पर संविधान को ध्यान में रखकर नीतियाँ बनाई जाती हैं। और किसको ध्यान में रखा रखकर बनाया जाता है कानून? जनता को ध्यान में रखकर बनाया जाता है, यही संविधान है। तो क्या इन सब चीज़ों के लिए हमें आर्टिकल याद रखने होंगे? रखने तो पड़ेंगे, लेकिन उन Articles को याद करने के लिए सिर्फ आर्टिकल पढ़ने मत बैठ जाइएगा, इन सब चीज़ों को पढ़िएगा, आर्टिकल खुद ब खुद आपको याद होंगे, ठीक। citizenship, नागरिक कौन, फंडामेंटल राइट क्या चीज़ होती है, किसको मिले हुए हैं, directive principle of state policy क्या होता है, fundamentalduties किसे कहते हैं, संविधान किस प्रकार से काम करता है, केंद्र और राज्य सरकारें क्या होती हैं, ये न्याय प्रणाली क्या होती है, इन सब के बारे में आपको पढ़ने का मौका मिलेगा इसमें। यकीन मानिए काफ़ी इंटरेस्टिंग है, बहुत टफ नहीं है, थोड़ा सा इंटरेस्ट दिखाएंगे तो मेरा ऐसा मानना है कि दो महीने के अंदर आपको इसको, आपको इसका पूरा निचोड़ समझ में आ जाएगा कि ये मामला क्या है, ठीक है। लोकसभा, राज्यसभा, चुनाव, है ना, ये सारी बातें आपको समझ में आ जाएंगी, ठीक।
तो प्रियम्बल को पढ़ना होगा आपको। प्रियम्बल क्या होता है, किस प्रकार से प्रियम्बल को कुंजी माना जाता है संविधान की, ठीक। यूनियन एंड स्टेट गवर्नमेंट मैंने लिख ही दिया है यहाँ पर। तो ये खाली एक इंट्रो क्लास है, सिर्फ आपका परिचय करवाने के लिए कि आपको क्या-क्या पढ़ना होगा। ये सारी बातें आपको संविधान में पढ़नी होंगी, इसके अतिरिक्त भी कुछ बातें और हैं, ठीक। अच्छा, आर्टिकल याद करने से पहले हमें अगर भाग याद हो कि किस पार्ट में क्या है तो हमारे लिए काम थोड़ा सा आसान हो जाता है, ठीक है। जैसे मैं कुछ पार्ट्स आपके सामने सामने डिस्कस करता हूँ, ओके। जैसे ये देखिए, हम कहते हैं कि भारत के संविधान में कितने भाग हैं? बाईस भाग। टोटल कितने पार्ट हैं संविधान में? बाईस। टोटल कितने आर्टिकल हैं? तीन सौ पचानवे। ओरिजिनली इतने ही हैं, ठीक। एक चीज़ और होती है जिसको हम कहते हैं शेड्यूल, ठीक है, अनुसूची कहा जाता है इसको। ये कितनी है? फिलहाल बारह है, लेकिन जब संविधान बन रहा था तब आठ थी। ओरिजिनली कितनी थी? आठ थी। आज कितनी है? बारह है, ठीक। सबसे पहले तो आपको ये, ये याद रखना होगा कि ये क्या चीज़ है। ये सब चीज़ें भारत के संविधान को विश्व का सबसे बड़ा संविधान बना देती है। इतने आर्टिकल्स विश्व के किसी भी देश में नहीं है जितने कि भारत में है, ओके। अच्छा, अब बात करते हैं कुछ पार्ट्स की बात कर लेते हैं। चलिए, पार्ट वन, इसमें क्या है? क्या मैं तीन सौ पचानवे को बाईस से भागा दे दूं और सभी पार्ट्स में बराबर बराबर आर्टिकल्स होंगे? ऐसा नहीं है। तीन सौ पचानवे को बाईस से भाग देने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हर पार्ट में बराबर बराबर आर्टिकल नहीं है। किसी में सौ आर्टिकल है, किसी में एक आर्टिकल है, इसलिए हर पार्ट बराबर नहीं है, अलग-अलग है इसका। पार्ट वन में कितने आर्टिकल हैं? चार। पार्ट वन है किस चीज़ के बारे में? सबसे पहले किसके बारे में बात करी जाएगी? सबसे पहले बात करी जाएगी भारत के बारे में, इंडिया के बारे में, राज्यों के बारे में। तो वो सारी बातें कहाँ मिलेंगी आपको? पार्ट वन में। याद हो गया ना आसानी से? इंडिया, स्टेट्स, यूनियन टेरिटरी, इन सब के बारे में कहाँ जानकारी मिलेगी? पार्ट वन में मिलेगी। अच्छा, दूसरा पार्ट कैसे याद रखना है? पार्ट टू क्या है? आर्टिकल पाँच से ग्यारह किसके बारे में है? भारत देश किसकी वजह से है? वहाँ के नागरिकों की वजह से। अर्थात किसके बारे में पढ़ रहे होंगे आप?
citizenship के बारे में, अर्थात नागरिकता के बारे में। ठीक है, क्या नागरिकों को अधिकार मिलते हैं? बिल्कुल मिलते हैं, तो वो तीसरे नंबर पे आ जाएगा। पार्ट थ्री में क्या आ जाएगा? मौलिक अधिकार आ जाएगा, आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक। ये तो आपको बातों बातों में ही याद हो जाएगा, बातों बातों में। Part one, part two, part three, Bharat, नागरिक, फंडामेंटल राइट यानी कि मौलिक अधिकार। ठीक, अच्छा, इसको मैं लिख देता हूँ यहाँ पर फंडामेंटल राइट। क्या जो हमारी सरकारें हैं वो उनकी भी कुछ जिम्मेदारी है कि नहीं है? बिल्कुल है भाई। क्या जिम्मेदारी है कि इन नागरिकों के लिए जब भी कोई कानून बनाया जाए तो कम से कम कुछ बातों का ध्यान रखा जाए। मामला यह है। तो इसलिए सरकार को निर्देश दिया जाता है कि कम से कम नीति बनाते समय आप इन सब चीज़ों का पालन कीजिए। तो उसको क्या नाम दे दिया जाएगा? DPSP, directive principle of state policy. कितने आर्टिकल हैं इसमें? जहाँ से ख़त्म हुआ है उससे आगे बढ़ जाएगा, आर्टिकल 36 से लेकर 51 तक। तो हमने इक्यावन में आर्टिकल तक चार पार्ट देखे, चारों अलग-अलग हैं, और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है फंडामेंटल राइट, यानी कि पार्ट थ्री। इंपॉर्टेंट सारे हैं, ऐसा नहीं कि कुछ पढ़ना नहीं है आपको छोड़ देना, नहीं, ऐसा नहीं है। इनमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या है? फंडामेंटल राइट है। इसके बहुत सारे डायमेंशंस हैं। पहली बार जो पढ़ रहा है इसको, उसको पढ़ने में लगेगा समय, थोड़ा सा जटिलता लिए हुए है, इसलिए ध्यान देने की ज़रूरत इसमें है। इन सब पार्ट्स को समझने के बाद हम पहुंचते हैं कहाँ? हम पहुंच जाते हैं भारत सरकार के पास। इसलिए हम उसको क्या नाम दे रहे हैं? यूनियन, अर्थात संघ या केंद्र सरकार भी कह सकते हैं। इसके आगे मैं क्या लिख दूंगा? चार के बाद क्या आता है? पाँच आता है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारा संविधान एक ऐसी खुली किताब है जिसमें ज़रूरत पड़ने पर हम उसमें सुधार या बदलाव कर सकते हैं, जिसको क्या कहा जाता है? संशोधन कहा जाता है, यानी कि अमेंडमेंट कहा जाता है। संविधान निर्माताओं ने बहुत अच्छा काम किया। उन्नीस सौ सैंतालीस और 2023 में बहुत फ़र्क है। ये फ़र्क इतना है कि पहचान नहीं सकेंगे अगर हमारे पूर्वज यहाँ आ गए कि अरे ये वही भारत है। लेकिन वो इतने विजनरी लोग थे जो ये समझते थे कि समय हमेशा परिवर्तनशील रहता है और परिवर्तनशील समय के हिसाब से, है ना, चीज़ों को समय के साथ बदलते रहना भी चाहिए।
शायद यही वजह है कि आज संविधान में हम देखते हैं कि सौ से भी ज़्यादा बार क्या हो चुका है, संशोधन हो चुका है। लेकिन इस पर प्रश्न चिन्ह उठाया जाता है कि संविधान निर्माताओं ने कुछ ज़्यादा ही सुविधा दे दी है। किस चीज़ की? कि जब मन चाहे संविधान में संशोधन कर लेते हैं। अगर हम कंपेयर करें इसको यूएसए के संविधान से तो हम पाते हैं कि संविधान जो यूएसए का है वो ज़्यादा कठोर है। इंडिया का कठोरता और समन्वय और लचीलेपन का समन्वय लिखा तो है, लेकिन ये कठोर कम और लचीला ज़्यादा है। वकीलों द्वारा बनाया गया था, वकीलों का स्वर्ग कहा जाता है इसको। ऐसी कुछ बातें आपको पढ़ने को मिलेंगी जब हम संविधान पढ़ेंगे तब। बहरहाल पहुँच गए हम कहाँ पर? भारत सरकार के पास। हाँ, जब मैंने अमेंडमेंट का जिक्र किया तो मैं आपको एक बात बताना भूल गया कि जहाँ पर पार्ट फोर ख़त्म होता है और जहाँ पर पार्ट फाइव शुरू होता है, इसके बीच में एक चीज़ जोड़ी गई जिसको कहते हैं हम पार्ट फोर ए, और इसका नाम था फंडामेंटल ड्यूटी उन्नीस सौ छिहत्तर, बयालीसवां संविधान संशोधन, रशियन कॉन्सेप्ट जोड़ दिया गया, अर्थात लचीलेपन को दिखा रहा है। लौटते हैं इसमें, तो केंद्र सरकार में आपको किसके बारे में पढ़ना होगा? राष्ट्रपति के बारे में, कैसे चुनाव होता है, जटिल प्रक्रिया है, क्या कंडीशंस हैं राष्ट्रपति के चुनाव होने की, उपराष्ट्रपति क्या फंक्शंस हैं, क्या पावर्स हैं राष्ट्रपति की, उपराष्ट्रपति पदेन अध्यक्ष है, ये बात किस आर्टिकल में लिखी है याद रखना होगा, याद हो जाएगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। parliament पढ़ेंगे आप, संसद क्या चीज़ है, लोकसभा क्या है, राज्यसभा क्या है, मंत्री परिषद क्या है, प्रधानमंत्री कौन होता है, कैबिनेट क्या होती है, किचन कैबिनेट क्या होती है, लोकसभा का अध्यक्ष कौन होता है, लोकसभा के मेंबर को क्या स्पेशल पावर्स है, बिल कैसे पास होता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात इसमें आपको समझने जैसी है कि how constitution work में आप देखेंगे बिल के पास होने की प्रक्रिया अर्थात प्रोसीजर, ये इंपॉर्टेंट है। इसे कहते हैं लेजिस्लेशन। ठीक, जो काम कहाँ पर होता है? संसद में होता है। तो अगर आपसे पूछे कि संसद क्या काम करती है, तो आप कहेंगे कानून बनाती है। ये लोग जो सत्र में बैठते हैं, बहस करते हैं, ये बहस करके क्या कर रहे होते हैं, आखिर क्या बता रहे होते हैं अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय कह कहकर? दरअसल वो देश को संबोधित कर रहे होते हैं अध्यक्ष जी को माध्यम बताकर, क्योंकि ये देश की सबसे बड़ी पंचायत है। हुँ? देश के लिए कानून बन रहा है कहाँ पर? संसद में। तो संसद में बनाया गया कानून देश के हर हिस्से में, हिस, हर हिस्से में एक समान रूप से लागू होता है।
उस प्रकार की चर्चा होती है। आपको देखना होगा बिल कितने प्रकार के होते हैं, मनी बिल क्या है, फाइनेंस बिल क्या है, ऑर्डिनरी बिल क्या है, कैसे पास होता है, क्या होता है बिल, क्यों होता है बिल, किस लिए लाया जाता है, नारी शक्ति वंदन विधेयक क्या था, कल क्वेश्चन आया था ना, ये सब लोकसभा में होता है। ठीक, इन सब चीज़ों को समझेंगे, विस्तार से समझेंगे, सब कुछ समझ में आएगा, आर्टिकल भी समझ में आएंगे और पूरी प्रक्रिया भी समझ में आएगी। जब आपको यूनियन समझ में आ जाए तो ये समझ लीजिए कि आपको इसके बाद वाला जो पार्ट है राज्य सरकार वाला, ये भी समझने में आने में कोई दिक्कत नहीं होगी। मैं लिखना भूल गया था, आर्टिकल 151 से वन, अ, 52 से लेकर 151 तक केंद्र सरकार के बारे में है और स्टेट में है कितना, 152 ऑनवर्ड्स अप टू 233, 237। जो बात आप uniongovt में यूनियन के बारे में समझ, समझ चुके होंगे, आसानी से सारी बात समझ में आ जाएगी किसमें, स्टेट वाले में, कोई दिक्कत होगी ही नहीं। ठीक, तो, तो कल से हम इसमें एक एक करके कुछ चीज़ों की चर्चा करनी शुरू करते हैं और आप तक बात पहुंचाते हैं कि संविधान क्या चीज़ है, कैसे इसको समझना चाहिए, कैसे संविधान बना, कैसे संविधान काम करता है, संसद कैसे काम करती है, कितने प्रकार के सत्र होते हैं और किस प्रकार के क्वेश्चन UPSC और स्टेट पीसीएस के एग्जाम में आते हैं। ठीक, तो मिलते हैं कल आपसे और बने रहिए studyforcivilservices के साथ। सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को फॉरवर्ड करिए। स्टे-, अ, studyforcivilservices से संबंधित जो कोर्सेज हैं आप परचेज़ कर सकते हैं, काफ़ी सस्ते हैं लेकिन काफ़ी लाभकारी हैं। ठीक है, स्टेट लेवल के एग्ज़ाम्स के लिए one of the best platform मौजूद है studyforcivilservices। ओके, तो मिलते हैं कल। Thank you.